रीड ओनली मेमोरी जिन्होंने नहीं लिखा था वो लिख लेंगे आज। Read only memory read only memory ये कैसी मेमोरी होती है? पहली तो चीज ये इंटरनल मेमोरी होती है, यानी कि ये कंप्यूटर के अंदर होती है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे इंटरनल मेमोरी, ठीक, इंटरनल मेमोरी लिख लिया। <clears throat> अच्छा, आप लोगों को जैसे कोई चीज़ नहीं समझ में आएगी ना तो आप चैट में टाइप कर देगा ये चीज़ नहीं समझ में आ रही है, तो हम आपको उसको बता देंगे, ठीक है। ध्रुव, कृतिका, आप लोगों ने अभी ज्वाइन करा, ठीक है। तो रीड ओनली मेमोरी क्या है? इंटरनल मेमोरी है। अच्छा, और ये मेमोरी नॉन वोलाटाइल है, नॉन वोलाटाइल होती है ये मेमोरी, ठीक। और ये क्या करती है, जो रोम होता है, ROM store system program, RAM ROM क्या स्टोर करता है? सिस्टम प्रोग्राम को स्टोर करता है, सिस्टम प्रोग्राम। अब ये जो सिस्टम प्रोग्राम्स होते हैं ये क्या होते हैं? ये इंटरनल प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है, इंटरनल प्रोग्राम होते हैं। इन्हीं प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? BIOS. BIOS is what? Basic input output system. हम लोग ये आ, क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, तो एक बार आप लोगों को फिर से रिकैप करा दें ताकि हाँ यहाँ से चल रहे थे हम लोग। तो input output system, basic input output system, ठीक है। तो बायोस क्या है? बायोस जो है ये इंटरनल प्रोग्राम्स हैं जो सिस्टम के प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है। और इनका वर्क, बायोस प्रोग्राम का वर्क क्या होता है?
राकेश मौर्य, स्क्रीन ब्लैक है sir, please change the background screen colour. क्या हुआ तुम्हें ब्लैक नहीं दिखाई पड़ता है क्या तुमको? ब्लैक कलर से परहेज है क्यों भाई? वंस अगेन बायोस एक्सप्लेन भी कर दीजिएगा प्लीज। हाँ कर रहे हैं। राकेश मौर्य, ब्लैक में दिख तो रहा होगा तुम, क्यों कलर में कोई प्रॉब्लम है क्या तुम लोगों का? स्क्रीन कलर ये है, दिख रहा है ना सबको? <clears throat> Hitesh Jaiswal, don't talk like this please. अच्छा क्लीन नहीं आ रहा, नेटवर्क इशू है इसलिए नहीं आ रहा होगा। तो थोड़ा सा आप लोग का है ना आ, उसको जो ब्लैक स्क्रीन से थोड़ा सा शार्पनेस बढ़ जाती है तो आप लोग को अच्छा दिखाई पड़ता है। अच्छा देखो, बायोस क्या होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम्स होते हैं। ये प्रोग्राम होता है, इंटरनल प्रोग्राम होता है जो कि कंप्यूटर को, कंप्यूटर के लिए इंटरनली यूज होता है, ठीक है। और बायोस का वर्क क्या होता है, बायोस का वर्क होता है पोस्ट। पोस्ट माने power on self test, power on self test. देखो इसका मतलब ये है कि whenever we start the computer, जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं, लाइक जैसे मान लीजिए कि दूसरा पेज ले लेते हैं हम, सपोज हमने क्या करा, ये कंप्यूटर है और इस कंप्यूटर को हमने स्टार्ट करा। स्टार्ट का मतलब है कि कंप्यूटर को हम ऑन कर रहे हैं, मतलब उसकी पावर ऑफ है, कंप्यूटर को हमने ऑन कर दिया। तो ऑन कर दिया, ऑन करने के बाद में कुछ प्रोसेस होता है, ठीक है। फिर हमारे सामने में स्क्रीन आती है। जो स्क्रीन होती है उसी को हम क्या कहते हैं, जो स्क्रीन आती है उसको हम कहते हैं डेस्कटॉप। यानी यहाँ पर ये आइकन्स ऐसे ऐसे करके आइकन्स होते हैं, यहाँ स्टार्ट बटन होता है, यहाँ टास्क बार होता है, यहाँ टाइम वाइम लिखा रहता है, ऐसा आता है ना स्क्रीन, और माउस पॉइंटर होता है। अब यहाँ ये स्क्रीन जब मिलता है तो यूजर तब काम करना शुरू करता है। तो देखो इसके जो बीच में यहाँ पे काम हुआ, ये ऑन करने के बाद में सिस्टम इंटरनली कुछ काम करता है।
यहीं पे जो काम चल रहा है, यही इसी काम को कहते हैं post, power on self test. वो अपने आप को पूरा सिस्टम टेस्ट करता है कि कौन कौन सा पार्ट सही है, कनेक्टेड है, सारा बैटरी ऑन है, करंट जा रहा है, रैम वर्किंग प्रॉपरली कर रहा है, हार्ड डिस्क जुड़ा हुआ है, स्क्रीन पे दिख रहा है, एंड सो ऑन। ये सारी चीज़ें जो है एक प्रोसेस होती है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं पोस्ट। और पोस्ट कौन परफॉर्म करता है? Post perform by a internal program. और वो इंटरनल प्रोग्राम क्या कहलाता है? बायोस। और बायोस कहाँ स्टोर होता है? बायोस स्टोर होता है रोम में। अब क्लियर है? अब बताओ यहाँ तक कोई कंफ्यूजन है किसी को? समझ में आई ना बात? ये इतनी बात हम लोग को समझ में आ गई? ठीक, अच्छा अब देखो, मतलब कोई भी चीज यहाँ पर जो कंप्यूटर है जब स्टार्ट होता है, ऑन होता है, तो थोड़ी देर प्रोसेस करता है, उसी प्रोसेस को पोस्ट कहते हैं। This post is perform by BIOS. And BIOS जो प्रोग्राम है ये इंटरनल प्रोग्राम होता है, सिस्टम प्रोग्राम होता है, ये कहाँ स्टोर होता है? रोम में। ठीक है, इतनी चीज हमने पढ़ी, क्लियर है? अब देखिए नेक्स्ट स्क्रीन, अब यहाँ पर आप लिखिए टाइप, ठीक है, ऐसे आप लिखिए तो आपको याद रहेगा। ROM, P ROM, E E P ROM, इसका हम लोग फुल फॉर्म लिख चुके हैं। ROM, P ROM, E E P ROM, E P ROM और ई ई पी रोम। यहाँ पर पहले हम ई पी रोम लिखेंगे, ई पी रोम और ई ई पी रोम, ठीक है। ये अच्छा, आशीष पंडित कह रहे हैं कि सर आपकी वीडियो सही चल रही है, इससे पहले वाला क्लास में सही से वीडियो नहीं चला। हाँ, वो इंटरनेट इशू हो जाता है यार, अब हो जाता है ये चीज़ अभी ना बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है नेट हम लोग का कहने को है फोर जी फाइव जी चल रहा है, है ना, सब चीज़ हवा हवाई होती है बस पेपर में। पेपर में देखो एस बी आई बैंक का ऐड देखते हो, वो कितना मुस्कुराता हुआ सब आता है ऐड के, कितना आसान है, अकाउंट खुलवा लीजिए, घर ले लीजिए, है ना, लोन ले लीजिए। लेकिन आप जब लेने जाएंगे ना तो आप कहेंगे दुनिया का सबसे मुश्किल काम है एसबीआई में से लोन लेना और अकाउंट खुलवाना ना। तो वो ऐड सिर्फ आता है, अच्छे ऐड बस देख लीजिए बस। उसी तरीके से इसमें भी होता है। ओके, यहाँ पर आप कह रहे हैं जियो फाइबर ऑप्टिक लोग यूज़ करें, ट्वेंटी एट डेज फ्री है। जियो ऑप्टिक भी लगा है यहाँ पर, यहाँ जियो फाइबर और एयरटेल एक्सट्रीम दोनों लगा हुआ है, दोनों के यही हाल है एक जैसा, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म लिख लो, रोम तो लिख ही लिया है, रोम रोम सबका एक ही रहेगा ना, रीड ओनली मेमोरी। और यहाँ पर बस आपको लिखना है programmable, programmable read only memory. और यहाँ पर आप लिखेंगे इरेज, ये फुल फॉर्म आप याद रखेंगे ना, ये फुल फॉर्म आते हैं एग्जाम में, erasable programmable read only memory और electronically electronically erasable programmable read only memory, ये आप लिख लीजिए, ठीक। अब इसमें कुछ चीज़ें और हैं, लाइक जैसे आप इसी को फिर से यहाँ नीचे लिखिए, नीचे लिखिए अपने जहाँ पर भी आपके पास स्पेस हो, कुछ पॉइंट्स हैं इसके बारे में। ये हमारी जो होती है रोम, मार्केट में अगर हम रोम लेने जाएंगे तो ये रोम हमें प्री स्टोर्ड मिलेगी, यानी कि इसमें बायोस पहले से स्टोर्ड होगा, इसमें इंटरनल प्रोग्राम पहले से स्टोर्ड होंगे, ठीक है ना। यहाँ पर क्या होगा, प्रोग्राम ऑलरेडी स्टोर्ड, जो इंटरनल प्रोग्राम्स है, प्रोग्राम्स ऑलरेडी स्टोर्ड, ठीक है, एट द, हाँ लास्ट वाला ई ई पी रोम होगा, sorry, program already stored at the at the time of मैन्युफैक्चरिंग, यानी कि कंपनी में जब इसको बनाया जाता होगा रोम को, तो उसमें डेटा पहले से स्टोर कर दिया जाता है, ठीक है। और बाकी ये तीनों आपको कैसे मिलेंगे? ब्लैंक, ठीक है। देखो जनरल यूजर्स के लिए ये नहीं है, ये जैसे आप मान लीजिए एचपी, आप लैपटॉप बना रहे हैं एचपी के, डेल के, आप डेल कंपनी है, आप एचपी की कंपनी है, आप आसूस की कंपनी है, ठीक है, आप क्या कहते हैं मैक की कंपनी है, आप बड़े कंपनी है, आप खुद कंप्यूटर्स बना रहे हैं, आप हार्डवेयर मैन्युफैक्चरर हैं, तो आपको, आप अगर सिर्फ रोम लेंगे तो उसमें प्रोग्राम पहले से स्टोर्ड मिलेगा। P ROM, E, E P ROM और ई ई पी रोम ये आपको कैसे मिलेंगी? ये ब्लैंक मिलेंगी, ठीक है। यानी कि इसमें डेटा आप खुद स्टोर कर सकता है, यूजर कैन स्टोर, ठीक है। जो भी यूजर होगा तो इसमें यूजर अपने यूजर प्रोग्राम्स को स्टोर कर सकता है। और इसमें सब इंटरनल सिस्टम प्रोग्राम्स होंगे, इसमें ये नहीं कि आप एम एस वर्ड की फाइल स्टोर करे दे रहे हैं, अपना बायोडाटा स्टोर करे दे रहे हैं, क्योंकि हमने पहले ही बताया कि जो रोम है ये इंटरनल सिस्टम को स्टोर करने के लिए ही, सिस्टम प्रोग्राम को ही स्टोर करने के लिए रोम्स यूज होती है, ठीक है। But ROM is slower than ROM RAM. अभी ये टॉपिक बाद में, रैम और रोम, रैम और रोम टोटली डिफरेंट होती है, ठीक है। तो स्लोअर कौन सी है, ध्रुव पूछ रहे हैं, तो ये हम लोग अभी बाद में डिस्कस करेंगे, पहले इसको पूरा समझ लेते हैं, ठीक है Dhruv. ROM, P ROM, E P ROM और ई ई पी रोम। तो रोम प्री स्टोर्ड रहेगी और बाकी पी रोम, ई पी रोम और ई ई पी रोम ये कैसे रहेंगे? ये हमारे रहेंगे ब्लैंक, ठीक। अब दूसरी चीज लिखो इसमें, इसी में फिर से लिखिए आप, इसमें आप लिखेंगे रोम, पी रोम और E P ROM, E E P ROM. इसमें क्या होगा, आ, जो रोम में डेटा होगा और ये तो इसमें तो ब्लैंक होगा, तो इसमें जो ये पी रोम है, पी रोम डेटा ये ब्लैंक होगा ना, तो इसमें क्या होगा, data stored only once, एक बार स्टोर कर सकते हैं। यानी ये ब्लैंक तो होगा लेकिन इसमें डेटा सिर्फ एक बार स्टोर किया जा सकता है, उसके बाद ये रोम की तरह वर्क करेगा, ठीक है। और इसके डेटा को डिलीट नहीं किया जा सकता है रोम के, क्योंकि ये प्री स्टोर्ड है। Data can not be modified और चेंज, इसके डेटा को मॉडिफाइड नहीं किया जा सकता है, ठीक है। और इसमें क्या है, इन दोनों में data can be can be modified many times, इसमें डेटा को मेनी टाइम्स मॉडिफाई किया जा सकता है। किसमें, EPROM और EEPROM में, इन दोनों में, ठीक है। और EPROM, अब देखो यहाँ पर सिर्फ डेटा एक बार, ये वाला ध्यान देना, ये PROM वाला ब्लैंक तो होता है लेकिन इसमें डेटा सिर्फ एक बार स्टोर्ड होगा, फिर मॉडिफाई नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन EPROM और EEPROM में data can be modified many times. और इसकी क्या पॉइंट है दोनों के, EEPROM और EPROM में क्या चीज देखो। अच्छा, ये नॉर्मल मेमोरी तो है नहीं, जैसे पेन ड्राइव है, सीडी है, डीवीडी है, हार्ड डिस्क है, कि इसमें से डेटा यूजर जैसे डिलीट कर देते हैं हम लोग राइट क्लिक करके, इसमें डिलीशन ऐसे नहीं होता है। डिलीशन के लिए, क्योंकि ये सब हार्डवेयर से रिलेटेड है इंटरनली, तो इन सब में डिलीशन मेथड्स यूज होते हैं। ये एग्जाम में पूछता है आपसे डिलीशन मेथड, तो दोनों का डिलीशन मेथड हम लिख लेंगे, डिलीशन मेथड्स। इसमें लिखेंगे बाई यूवी रेज। ये एग्जाम में पूछता है कि EPROM में जो डेटा को डिलीट किया जाता है या प्रोग्राम को डिलीट किया जाता है तो वो कैसे डिलीट किया जाता है। तो मोहम्मद आरिफ बता रहे हैं कि यूवी रेज से, वेरी गुड, सही है। और रोहित सिंह एग्जाम्पल, किस चीज़ के एग्जाम्पल? रोहित आप एग्जाम्पल किस चीज़ का पूछ रहे हैं? I am not getting you.
चलिए इसमें लिखिए deletion method by electronic signals. इसमें इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के जरिए डेटा को डिलीट किया जाता है और इसमें यूवी रे, यूवी मतलब अल्ट्रावायलेट रेज, ठीक है, अल्ट्रावायलेट रेज से EPROM के डेटा को डिलीट किया जाता है और EEPROM के डेटा को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल द्वारा डिलीट किया जाता है, ठीक। अब देखो इसमें इसके हम लोग वो देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर ये यूज होते हैं। जैसे फिर से यहाँ पे लिख लो रोम, पी रोम और E E P ROM, E P ROM और ई ई पी रोम, ठीक है। इनके फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे फुल फॉर्म पूछता है। ये दोनों आपके कंप्यूटर्स में यूज होते हैं, computer, laptop, desktop, personal computer, इसमें यूज होते हैं ना। पीसी वीसी, पीसी डेस्कटॉप, इस तरह के जो टर्म यूज होते हैं वो सब आपका पी रोम और ई पी रोम यूज, वो पी रोम और रोम यूज होता है उसमें, ठीक। ई पी रोम जो है ये आपके माइक्रो कंट्रोलर बनाने में यूज होता है, वीडियो गेम्स बनाने में यूज होता है। वीडियो गेम्स, बहुत सारे गैजेट ऐसे मार्केट में मिलते हैं जिसमें गेम्स स्टोर्ड रहते हैं, छोटे छोटे गैजेट होते हैं उसमें गेम स्टोर्ड रहते हैं और वो गेम आप खेलिए, प्ले करिए। तो वो जो गेम स्टोर्ड रहते हैं उसके लिए जो मेमोरी अंदर लगी रहती है वो हार्ड डिस्क वगैरह नहीं लगी रहती है, उसमें ई पी रोम टाइप की मेमोरी लगी होती है। और ये जो आपका माइक्रो कंट्रोलर्स हैं ये सब आप समझ लीजिए कि जैसे आपके इलेक्ट्रॉनिक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जो फुल्ली ऑटोमेटिक होती है वॉशिंग मशीन, उसमें जो प्रोग्राम्स होते हैं वॉशिंग मशीन में, ठीक है, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। और आपका माइक्रोवेव्स है, माइक्रोवेव्स इसको चलाने के पूरा कंप्यूटराइज माइक्रोवेव्स आते हैं, फ्रिज आते हैं बहुत अच्छे फ्रिज, अच्छी रेंज में आप लग्जरी रेंज में फ्रिज में जाएँगे तो उसमें आपको आ, सारा प्रोग्राम स्टोर्ड मिलेगा, आइस भी प्रोग्राम से ही जमती है, सारा चीज़ें प्रोग्राम से कंट्रोलिंग होती है। तो इस तरह की चीज़ें, ठीक है। आ, तो इसको हम माइक्रो कंट्रोलर में ले आते हैं। जैसे आपका सेट टॉप बॉक्स है, सेट टॉप बॉक्स में जो प्रोग्राम स्टोर्ड रहते हैं उसके लिए भी आपके ये यूज होता है।
ठीक है, बहुत सी कार होती हैं, कार में कंप्यूटराइज कार होती है, उसमें जो प्रोग्राम स्टोर्ड होते हैं वो EPROM में स्टोर्ड होते हैं। और EEPROM की अगर हम बात करें तो ये आपके जैसे स्मार्ट कार्ड बनाने में यूज होता है। स्मार्ट कार्ड का मतलब होता है जैसे आपके credit card, debit card, ATM cards होते हैं ना, क्रेडिट कार्ड्स वगैरह, तो इसमें भी इंफॉर्मेशन स्टोर्ड रहती है, या एटीएम कार्ड्स होते हैं आपके, ठीक। और एक आपका होता है अ, क्या कहते हैं, कीलेस एंट्री। कीलेस, ये कीलेस एंट्री क्या होती है? आपने देखा होगा बड़े बड़े जो होटल्स वगैरह हैं वहाँ पर चाबी नहीं मिलती है, वहाँ पर कार्ड्स मिलते हैं, कार्ड की कहते हैं उनको, ठीक है, स्वाइप कार्ड्स होते हैं, ठीक है। तो उसमें जो डेटा स्टोर्ड रहते हैं, हाँ, तो कार्ड कीज कहते हैं उनको, ठीक है। तो अ, ये हमारे जो है यूजेस हैं पी रोम और रोम के और EPROM के और EEPROM के, ठीक है। और रोम का जो स्पीड होती है it is faster than RAM. RAM से ये फास्ट होता है, बट क्योंकि इनको सिस्टम के प्रोग्राम्स रखने होते हैं, रैम में बहुत सारे काम होते हैं और रैम के साइज भी बहुत बड़े होते हैं, रोम के साइज बहुत छोटे होते हैं। रोम में आपको जो है चार एम बी की रोम रैम भी मिल जाएगी, रोम मिल जाएगी आपको, या आठ एम बी की भी मिल जाएगी, ठीक है। और जो आपके EPROMs वगैरह होते हैं ये बहुत छोटी मेमोरीज होती हैं, ये ऐसे होते हैं जैसे थर्टी टू के बी, ये किलोबाइट्स में होंगी या सिक्सटी फोर किलोबाइट्स में होंगे, क्योंकि बहुत थोड़ा डेटा इसमें रखा जाता है, ठीक है। अब जैसे एटीएम कार्ड्स वगैरह है या कीलेस एंट्रीज है, इसमें कितना ही डेटा रखा जाता होगा, थोड़ा सा डेटा रखा जाता होगा, बहुत ज़्यादा डेटा स्टोर करना नहीं है। बहुत ज़्यादा डेटा स्टोर करने के लिए आपके पास हार्ड डिस्क है, आपके पास पेन ड्राइव्स है, आपके पास सी डी डी वी डी है, आपके पास एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है, वो सब है। ये सिस्टम्स मेमोरी कहलाती है, ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट इसमें और लिख लेना रोम में, जो आप लोगों ने शुरू में लिखा होगा ये भी लिख लेना इसी में पॉइंट, कि जो रोम होती है वो ऑन बोर्ड मेमोरी होती है। ऑन बोर्ड मतलब उस पर चिपकी हुई रहती है, ऑन बोर्ड मेमोरी कहते हैं इसको, ठीक है, ऑन बोर्ड मेमोरी ये, ठीक है। रोम को, रोम आपको जो दिखाई पड़ेगी चिप, वो चिप लाइक स्ट्रक्चर होगा, लाइक इस तरह से कुछ ऐसा होगा स्ट्रक्चर, इसमें ये इस तरह से ऐसा स्ट्रक्चर होगा, चिप लगा होगा, ठीक है। उसको हमने आपको क्लास में दिखाया भी था रोम में, एक बार आप और देख लीजिए रोम को, एक मिनट।
एक सेकेंड, हम बस प्रेजेंटेशन ओपन कर रहे हैं। <coughs> सॉरी, बस एक मिनट ओपन हो रहा है। <coughs> देखो ये रोम इसमें यहाँ पे ये चिप में फिटेड है रोम, ये इस तरह का आपको दिखाई पड़ेंगी रोम्स। देखो ये ब्लैक कलर के ये वाली रोम है, हम लोगों ने देखा भी था क्लास में। ये बोर्ड पे कुछ ऐसी लगी होती है रोम, देखो दिख रहा, ये पी रोम है, ये भी दिख रहा है आपको, ये आप लोगों ने नोट भी करा था पी रोम को। <coughs> देखो इसमें 128 के बी है इसका साइज। साइज वहाँ पर अपना नोट में बना लेना, हमने कुछ साइज बताया, कुछ ये भी लिख लेना। 128 के बी की रोम है, ये ई पी रोम है 128 के बी, और ये देखो ये ई ई पी रोम है 32 के बी, ठीक है। इसको हम फ्लैश मेमोरी भी कहते हैं, it is also known as flash memory. तो ये एग्जाम में पूछता है कि किस मेमोरी को फ्लैश मेमोरी कहते हैं, ये याद रखना, इसको हम फ्लैश मेमोरी भी कहते हैं, ये लिख लो फ्लैश मेमोरी, ठीक है। अभी क्लियर है सब? हाँ, ई ई पी रोम को ई पी रोम में ही तो लिखा है, ये देखो ई ई पी रोम के नीचे लिख दिया फ्लैश मेमोरी।
<coughs> तो ये रोम हो गई। अब इसमें रैम और रोम हम लोग ने दोनों पढ़ लिया ना, ठीक। तो अब हम लोग का जो टॉपिक होगा नेक्स्ट क्लास में वो सेकेंडरी मेमोरी होगा, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो फिर दैट्स इट, थैंक यू। क्या क्लास ऑफलाइन होने के बाद इसे पढ़ाएँगे? हाँ पढ़ा देंगे, इसमें क्या है, ऑफलाइन होगा फिर पढ़ा देंगे।